अपने जीवन का लक्ष्य निर्धारित करिए आप सभी, और सभी दूसरे विचारों को अपने दिमाग से बिल्कुल भी निकाल दीजिए, और यही एक सफलता की पूंजी है। और ये बात कहा गया था स्वामी विवेकानंद के द्वारा। कहने का मतलब है जिस टारगेट को आप लेकर चल रहे हैं ना, उस टारगेट पर आपका सारा का सारा फोकस रहना चाहिए, यानी 100%। उसके अलावा कोई भी अगर माइंड में कोई भी चीज आती है, कोई भी डिस्टर्बेंस, तो उसको आप साइड कर दो। आपका सारा का सारा फोकस आपके लक्ष्य पर रहना चाहिए, जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपकी फ्यूचर को लेकर। ठीक है, चलो इसी साथ क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा लीजिएगा, ताकि हर एक वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। और इसका सारा का सारा पीडीएफ आपको कहां मिलता है, तो successkey98.in पर। और टेलीग्राम वाले ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, सक्सेस जगह छोड़कर की 98 लिखिएगा, आपके सामने टेलीग्राम के ऊपर ग्रुप खुल जाएगा। या फिर इसका जो डिस्क्रिप्शन है, लिंक है, वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और एक बात मैं बता दूं, जो क्लास का टाइमिंग है वो एक बार आप लोग नोट कर लीजिएगा, जो सोमवार से लेकर शुक्रवार तक चलता है, और करंट अफेयर वो डेली चलता है। मैथ्स शाम को 6 बजे, रीजनिंग 10 बजे, जीएस 8:30 बजे। अगर आपने अभी तक कोई क्लास मिस किया है तो Successkey98 चैनल के ऊपर जाने के बाद जैसे ही ओपन करेंगे तो आप देखेंगे हर एक टॉपिक का प्लेलिस्ट बनाकर रखा गया है, उसके अंदर आपको सारा का सारा वीडियो मिल जाएगा। और आप प्रॉपर वे में हर एक नोट्स बनाकर चलिएगा, क्योंकि ये एग्जाम जो है मौका है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आरआरबी ग्रुप डी, जेई बोल लो या एनटीपीसी, ठीक है, देखते हैं। और आज कवर करने वाले हैं हम लोग कितना का, 18 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। और मैं बार बार बोल चुका हूं, इसका पीडीएफ आपको successkey98.in पर मिल जाएगा। देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, 17 मार्च 2019 को 10 दिनों के लिए जो भारत के यात्रा पर आए हुए थे, जिनका नाम है इब्राहिम केसरी फोफाना, वो किस देश के प्रधानमंत्री यानी पीएम थे, ये आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, बहुत लेटेस्ट न्यूज है, तो याद रखिएगा, इस जो इब्राहिम केसरी फोफाना जो जिस देश के प्रधानमंत्री थे वो थे गियाना के, ठीक है। और गियाना के जो कैपिटल है यानी जो राजधानी है वो क्या है, कोनाक्री। और वहां का जो मुद्रा वहां पर यूज होता है करेंसी, वो नाम है गिनेनियन फ्रैंक, ठीक है। ये याद रखिएगा आप लोग, एग्जाम में अक्सर पूछता है, तो एग्जाम के टाइम पर आपको अलग से पढ़ना ना पड़े, इसलिए मैं डेली करवा देता हूं हर एक क्वेश्चन के साथ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद करना चाहिए, ठीक है। चलो देखते हैं जो अगला प्रश्न है वो है, यूनाइटेड किंगडम के जो रॉयल है, रॉयल टकसाल ने किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक के सम्मान में ब्लैक होल अंकित 50 पैसे का स्मारक सिक्का जारी किया है? यानी जो यूनाइटेड किंगडम है ना, उन्होंने 50 पैसे का ब्लैक होल एक सिक्का जारी किया है किसी वैज्ञानिक के नाम के ऊपर, ठीक है, उनके याद में। तो आपको बताना है उस वैज्ञानिक का नाम क्या है। तो जिनका नाम है वैज्ञानिक का, उनका नाम है स्टीफन हॉकिंग, ठीक है। स्टीफन हॉकिंग के नाम से जो 50 पैसे का ब्लैक होल है ना, वो लॉन्च किया गया है, यानी उस सिक्के पर उनका जो चित्र है वो अंकित रहेगा, ठीक है। चलो अगला जो प्रश्न है वो ये है कि किस कंट्री ने, आपको बताना है हाल ही में किस देश में पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक आयोजित की गई है, ये आपको बताना है। 2019 की बात कर रहा हूं। 2019 में जो ये चीज हुआ है वो हुआ है ब्राजील में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ब्राजील में। तो याद रखिएगा 2019 का जो ब्रिक्स समिट है वो ब्राजील में हुआ है। और ये भी पूछ सकता है एग्जाम में जो 2020 का होने वाला है ब्रिक्स समिट वो कहां होने वाला है, तो याद रखिएगा रसिया में होने वाला है। 19 का कहां हुआ है, तो 19 का ब्राजील में हुआ है। 20 का कहां होने वाला है, 2020 का, तो वो होने वाला है रसिया में। और एक बात, ब्रिक्स का जो हेड क्वार्टर है, मुख्यालय है, वो कहां पर है, तो वो शंघाई चाइना में है। और ब्रिक्स के अंदर कौन कौन कंट्री आते हैं, तो इसका फुल फॉर्म अगर पता है तो आप बिल्कुल बोल दोगे। बी से क्या होता है, तो बी से ब्राजील होता है, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से दक्षिण अफ्रीका यानी साउथ अफ्रीका। तो याद रखिएगा, अब दो पॉइंट याद रखने वाला है। एक तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, शंघाई चाइना। दूसरा 19 में हुआ था जो मीटिंग आयोजित किया गया था वो ब्राजील में हुआ था। और जो अगला यानी जो 20 में होने वाला है जो ब्रिक्स का मीटिंग, वो होने वाला है आपका रसिया में, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सारे टॉपिक याद रखिएगा आप लोग, इसका पीडीएफ सारा का सारा आपको successkey98.in पर मैं दे दूंगा। अगला क्वेश्चन है 2018-19 के लिए डीडी महिला किसान अवार्ड जो है उस पुरस्कार से किसे नवाजा गया है या किसे दिया गया है, आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने चार है, तो जो सही आंसर है वो है स्वाति सिंगडे। स्वाति सिंगडे को डीडी महिला किसान अवार्ड यानी डीडी महिला किसान पुरस्कार दिया गया है 2018 और 19 के लिए, ठीक है। चलो अगला जो प्रश्न हमारे सामने है वो ये है, हाल ही में आपको बताना है कुग अरेबिक जो कॉफी है उसको जीआई टैग दिया गया है, यह किस राज्य में उगाया जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको लग रहा होगा भैया केरला में, असम में, कर्नाटका में, सभी जगह तो कॉफी वगैरह आते ही आते हैं, लेकिन याद रखिएगा यहां पर बात क्या हो रहा है, कुर्ग अरेबिक कॉफी की बात हो रहा है। ये जो इसको जीआई टैग मिला है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का जो टैग मिला है, वो किस राज्य में इसका मतलब आप बोल सकते हो उगाया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो उगाया जाता है, जो इसका खेती होता है वो होता है आपका कर्नाटका में। और कर्नाटका के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो HD Kumaraswamy. Governor कौन है वहां के? वजुभाई वाला। और कैपिटल क्या है कर्नाटका का? तो वो है बेंगलुरु। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है वो ये है, किस बैंक ने योनो कैश एक कार्डलेस जो सिस्टम है जो वो लॉन्च किया है? आपको बताना है। योनो कैश एक कार्डलेस विड्रॉल ऑफ कैश जो है वो लॉन्च किया गया है किस बैंक के द्वारा? ये जो सिस्टम है इसके तहत आप लोग 16,500 रुपए तक निकाल सकते हैं, ठीक है, इस एप्लीकेशन के द्वारा, ठीक है। तो ये किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। और आज का जो प्रश्न था मैं आपसे पूछना भूल गया, आज का जो प्रश्न है ऊपर वाले प्रश्न में से है, ब्राजील 2019 में ब्रिक्स का सबमिट होने वाला है। आपको कमेंट्स में ये बताना है कि ब्राजील का मुद्रा क्या है और ब्राजील का राजधानी क्या है, ये आपको कमेंट्स में बताना है। आज का आपके लिए प्रश्न यही है। चलो अगला जो क्वेश्चन है वो मैं आपको बता चुका हूं, ये वाला कौन सा, योनो कैश जो है वो एसबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया है और एसबीआई का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो मुंबई में। चलो अगला जो प्रश्न है, अंडर 17 महिला विश्व कप फुटबॉल टूर्नामेंट जो है उसकी मेजबानी कौन सा देश करने वाला है? अंडर 19 17 महिला विश्व कप जो 2020 में होने वाला है उसकी मेजबानी कौन सी देश करेगी? तो वो है भारत। याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। अगला जो आपके सामने प्रश्न है वो ये है कि जो ESPN जो क्रिकेट आप बोल सकते हो स्पोर्ट्स चैनल है, उसका जो वर्ल्ड फेम 100 लिस्ट जो 2019 का जारी किया गया है, 100 सूची, जिसमें टॉप 100 स्पोर्ट्स के प्लेयर है खेल जगत के, उसमें नंबर 1 पर किसको दर्जा दिया गया है, नंबर 1 पर किसका नाम है? तो जो नंबर 1 पर है वो है आपका पुर्तगाल के, यानी आप बोल सकते हो पुर्तगाल के हैं, लेकिन पूरे विश्व के बहुत बेहतरीन फुटबॉलर है, उनका नाम क्या है? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। तो इनको टॉप पर जगह मिला है, लेकिन इंडिया के तरफ से जो विराट कोहली है उनको जगह मिला है आपका 7 नंबर पर। ये याद रखिएगा, विराट कोहली को 7 नंबर पर स्थान मिला है और MS Dhoni को मिला है इंडिया से 14 नंबर पर, ठीक है। और टॉप पर कौन है ESPN के सूची में 100 टॉप लिस्ट में, जो फेम की लिस्ट में, तो वो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, टॉप पर है, ठीक है। ये पुर्तगाल के प्लेयर है, स्ट्राइकर। अगला क्वेश्चन है, जो हाल फिलहाल में आपने सुना होगा सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो हो रही थी, उन्होंने सैयद अली मुश्ताक ट्रॉफी, उसके विजेता कौन है और ये सैयद मुश्ताक अली जो ट्रॉफी है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा हुआ है आपका क्रिकेट से। और ये हाल फिलहाल में T20 यानी 2020 क्रिकेट टूर्नामेंट आयोजित हो रहा था, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ये किसने जीता है? तो ये जीता है कर्नाटका की टीम ने। किसको हराकर? तो ये महाराष्ट्र को हराकर ये खिताब जो है जीता है। तो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो T20 cricket tournament है वो कर्नाटका ने जीत लिया है और महाराष्ट्र को हराकर। और कर्नाटका के सीएम का नाम क्या है? तो HD Kumaraswamy. Governor कौन है वहां के? तो वजुभाई वाला। और कैपिटल क्या है? तो बेंगलुरु। अगला जो प्रश्न है कि ग्लोबल एनवायरमेंट आउटलुक जो रिपोर्ट है, ग्लोबल एनवायरमेंट आउटलुक जो रिपोर्ट है 6th addition वाला, उसका जो टाइटल था ना वो क्या था आपको बताना है। शीर्षक क्या था इस बार का 6th addition का शीर्षक क्या है? आपके पास 4 ऑप्शन है, तो जो सही आंसर है वो है option number A, healthy planet healthy people, यानी स्वास्थ्य ग्रह स्वास्थ्य लोग। तो जो आपका पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट था छठवां, उसका जो विषय था वो था हेल्दी प्लेनेट हेल्दी पीपुल। तो ये थे आपके 18 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और क्लास का टाइमिंग एक बार देख लीजिएगा, आज है आपका सोमवार, तो आज आपका क्लास चलेगा। मैथ का शाम को 6 बजे, रीजनिंग 10 बजे, जीएस 8:30 बजे और करंट अफेयर सुबह में 4:30 बजे। और इसका सारा का सारा पीडीएफ आपको कहां मिल जाएगा? Successkey98.in पर। एक एक टॉपिक पर पानी के तरह काम किया जा रहा है ताकि आप लोगों को बहुत ज्यादा फायदा मिल पाए आपके एग्जाम की तैयारी में। चलिए।